बीजेपी नेता Ravishankar Prasad से बात की हमारे संवाददाता अशोक सिंघल ने, आइए सुनते हैं।
वो जानती है कि उनका जनता सफाया करने वाली है जो अभी हाल के चुनाव में हुआ है। तो ये कांग्रेस के स्वभाव के अनुकूल है। लेकिन मुझे सबसे पीड़ा इस बात की है कि कांग्रेस इमरजेंसी के समय पिटी, कांग्रेस बोफोर्स के समय पिटी, कांग्रेस अपने बाकी पापों के कारण पिटी और अभी राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में और दिल्ली में सफाया हो गया।
लेकिन जांच से आपको दिक्कत क्या है? क्यों जांच से आप लोग इतना गुस्साए हुए हैं?
एक गुजरात में जांच चल रही है, उस महिला ने कोई शिकायत नहीं की, उसके परिवार ने शिकायत नहीं की, उसके पिताजी ने दो दो बार हाथ जोड़कर आग्रह किया कि हमारे प्राइवेसी को कृपया करके दखल मत दीजिए, हमने आग्रह किया था। लेकिन Congress party को परेशानी है और यही वो Congress party है जो बिहार में इंडियन मुजाहिदीन में इतने लोग मरते हैं, उसकी कोई इंक्वायरी नहीं करती है। यही वो कांग्रेस है जो मुजफ्फरनगर में इतने अल्पसंख्यक मर रहे हैं, उसके बारे में कोई इंक्वायरी नहीं करती है। लेकिन गुजरात से परेशानी है जो इनके क्षेत्राधिकार में भी नहीं आता है, क्योंकि ये सरकार दुरुपयोग करती है कभी सीबीआई का और सरकार का Narendra modi जी को टारगेट करने के लिए। लेकिन मैं मनमोहन सिंह, सोनिया गांधी, राहुल गांधी को बताना चाहता हूं, जितना आप टारगेट करोगे Modi जी की लोकप्रियता उतनी ही बढ़ेगी, क्योंकि देश Narendra modi को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहता है।
आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, Modi, उनका ये कहना है सरकार का और कांग्रेस का कि उनकी जासूसी करवाने की बजाय सुरक्षा की बात हो रही थी, लेकिन जासूसी क्यों करवाई? कहीं ना कहीं कुछ और मामला है Modi को लेकर के।
ये परेशानी सरकार को होनी चाहिए कि उस परिवार को होनी चाहिए? उस परिवार तो कोई शिकायत नहीं है, लेकिन एक महिला, उसके परिवार जो अपनी निजता के बारे में प्रार्थना कर रहा है, भारत सरकार परेशान है और इंडियन मुजाहिदीन निर्दोष लोगों को मार रहे हैं, उसके बारे में कोई जांच नहीं होती।
लेकिन सच्चाई सामने आए तो क्या दिक्कत है जांच के बाद?
तो उसके लिए तो वहां इंक्वायरी हो ही रही है।
लेकिन यहाँ की इंक्वायरी से क्या दिक्कत है?
नहीं नहीं, इसलिए कि ये इंक्वायरी इंक्वायरी नहीं है, ये इंक्वायरी वैमनस्य है, ये इंक्वायरी टारगेट करने के लिए है। लेकिन मैं कहूंगा जितना करोगे ये देश उतना ही Modi जी के पीछे खड़ा होगा।
धन्यवाद। कैमरामैन संजीव कुमार के साथ अशोक सिंघल, दिल्ली, Aaj Tak.